मौदा तहसील के ग्राम दहेगांव में नवयुवक दुर्गा उत्सव मंडल द्वारा सन 2005 से गांव तालाब के बीचों बीच मां नवदुर्गा की मूर्ति की स्थापना की जा रही है। नवरात्रि महोत्सव के उत्साह के साथ और बड़े धूमधाम व भक्तिभाव से मनाया जाता है। नौ दिनों तक इस गांव तालाब परिसर में भक्तों का दर्शन के लिए मेला सा लगा रहेगा। इसके चलते ग्राम के मंडल के युवाओं द्वारा देवी मां की स्थापना को लेकर तैयारियां जोरों से चल रही है। दहगांव के तालाब के बीचों बीच देवी मां की स्थापना करने का यह अनोखा उपक्रम और परंपरा पिछले 18 सालों से निरंतर जारी है। यह उन्नीसवां वर्ष होगा। इस वर्ष भी यहाँ के नवयुवक व ग्रामवासियों द्वारा मां नवदुर्गा मां नवदुर्गा की स्थापना के लिए तालाब के बीचों बीच गांव-गांव से ट्रैक्टर के लोहे के 150 पहिए जमा करते हुए 15 फीट पानी में लगाने का काम शुरू कर दिया गया है और इसी स्थान पर मां दुर्गा की स्थापना होगी। जानकारी के अनुसार तैयारियों के लिए करीब एक सप्ताह से अधिक का समय लगता है। मां नवदुर्गा के दर्शन करने भक्तों को आने जाने के लिए तालाब में ट्रैक्टर, ट्रॉलियां व लकड़ी की पट्टियों का उपयोग किया जाता है। अनोखी व नयनरम्य विविध रंगों की लाइटिंग लगाई जाती है और भव्य पेंडाल भी बनाया जाता है। BCN NEWS के लिए मौदा से अचल तिजारी की रिपोर्ट।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
बार बार उठो बैठो।
तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइनस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। कॉल या विजिट करें www.pilesfistulacure.com।